Hello friends, welcome to Mechanical Era. तो आज हम ये देखेंगे कि कैविटी कमांड का यूज़ कैसे करते हैं solidworks में। तो उसके लिए हमें एक पार्ट बनाना पड़ेगा जिससे हम एक कैविटी और एक कोर बनाएँगे। तो सबसे पहले आप एक रेक्टेंगल ले लीजिए यहाँ पर, फिर हम इसकी डायमेंशनिंग दे देंगे ताकि ये फुली कंस्ट्रेंड हो जाए, फुली डिफाइंड हो जाए। अब जैसे ही देखिए यहाँ पर मैं <clears throat> इसकी यूनिट को चेंज कर लेता हूँ। अब यहाँ पर मैं डायमेंशन दे रहा हूँ तो इसको 100 रख लेते हैं और इसको चलिए इसको 50 या 100 रख लेते हैं। चलिए इसको 50 ही रख लेंगे, अब हम हाफ कर देते हैं ताकि सही दिखे पार्ट। अब यहाँ पे मैं इसको एक्सट्रूड कर लूँगा ताकि एक हाइट मिल जाए हमें। तो अब हम इसको 10 से 20 एम एम एक्सट्रूड कर लेंगे। चलिए इसको 10 एम एम ही कर लेते हैं। अब इसको करने के बाद अब हम यहाँ पर एक स्लॉट बनाएँगे, एक पॉकेट बनाएँगे ताकि हम उसका कोर और कैविटी बना पाएँ वहाँ पर। ये एक एग्जाम्पल है, आप कैसा भी पार्ट बना सकते हैं। थोड़ा सा टेक्निकल देखना पड़ेगा आपको कि वो पॉसिबल है कि नहीं। तो अब हम यहाँ पे एक स्लॉट बना रहे हैं। तो इसको स्लॉट बनाने के बाद हम इसका डायमेंशन दे देते हैं। तो चलिए ये दूसरा भी बना देते हैं, बड़ा हो गया ये, डिलीट कर देते हैं। कंट्रोल जेड से आप बैक हो सकते हैं, यहाँ पर अंडू कर सकते हैं। और एक और बनाने के बाद हम इसको इक्वल कर देंगे इससे, या तो आप मिरर भी कर सकते हैं। मिरर करना ज़्यादा बढ़िया रहेगा, आपकी, आपका टाइम सेव हो जाएगा वहाँ पर, क्योंकि एक ही प्रोफाइल को 4 बार बनाने से बढ़िया है कि आप उसको दो को बनाकर मिरर कर दें। तो अब हम इनको क्या कर देते हैं, इक्वल कर देते हैं। तो आप पहले वाले को सिलेक्ट कर लीजिए, फिर बाकी को कर लीजिए, और यहाँ पर एक पॉकेट इक्वल करके साइन आ जाएगा, तो आप सबको इक्वल कंस्ट्रेंट दे सकते हैं। अब यहाँ पर इसकी डायमेंशनिंग कर देंगे हम। बहुत ही आसान है कैविटी का यूज़ करना, वेरी सिंपल। बस आप दिए हुए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते जाएँगे तो आप भी इजीली कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी आपको भी। ये इक्वल कर दिया हमने। अब यहाँ से हम डायमेंशनिंग कर देंगे इसकी, ताकि इजीली ये बढ़िया से काम हो जाए। तो अब मैंने पॉकेट का डायमेंशन दे दिया है यहाँ से। उसके बाद अब हम इसकी एजेस से इसको डिफाइन कर देंगे ताकि ये फुली डिफाइंड हो जाए। अब ये हम नीचे से डायमेंशन दे देंगे और इसकी साइड वाली डायमेंशन दे देंगे सेंटर से।
अब जो ये नीचे वाला पॉकेट है वो क्यों फुल डिफाइन नहीं हुआ, क्योंकि वो वर्टिकल नहीं है, एक एक्सिस पे नहीं है। तो उसको सिलेक्ट करिए आप और उसको सिलेक्ट करके वर्टिकल कर दीजिए। अब हम ये दोनों बचे हुए स्केच का कोई मतलब नहीं है, आप मिरर कर लें ज़्यादा बढ़िया रहेगा। तो इसको डिलीट करके एक सेंटर लाइन बना देंगे जिसके अबाउट में हम मिरर करेंगे। तो ये सेंटर लाइन बनाने के बाद आप मिरर कमांड को सिलेक्ट करिए, मिरर एंटिटीज़ को, और यहाँ पर इसके अबाउट मिरर कर दीजिए। ओके कर देंगे आप यहाँ से, तो आपका ये मिरर हो जाएगा। ये हो गया मिरर। अब इसको एक्सट्रूड कट कर देंगे ताकि यहाँ पर एक स्लॉट टाइप बन जाए और ये ओके कर देंगे। अभी हमारा पार्ट बनकर रेडी है। तो ये थोड़ा सा मेरे को बड़ा लग रहा है, तो आप एक काम करिए, यहाँ पर इसको 50 कर लेते हैं या और थोड़ा 90 80 कर लेते हैं, ठीक है। अब आप यहाँ पर इसको सेव कर लेंगे, कंट्रोल एस से शॉर्टकट है, सेव हो जाता है पार्ट। कहीं पर भी एक फोल्डर बना लें आप, कंट्रोल एन से नया फोल्डर बन जाता है, शॉर्टकट है वो भी नए फोल्डर बनाने का, कंट्रोल शिफ्ट एन। ये पार्ट सेव कर लेंगे हम। अब सेव करने के बाद यहाँ पर सेव हो जाएगा पार्ट। उसके बाद हम एक असेंबली बनाएंगे ताकि हम दूसरे पार्ट को बना सकें वहाँ पर असेंबल करने के बाद। तो चलिए अब ये सेव हो चुका है हमारा पार्ट। अब हम एक नई कैब नई असेंबली बनाते हैं। कंट्रोल एन करेंगे तो आपका ये कमांड आ जाएगा, उसमें असेंबली पर क्लिक करके अपन एक असेंबली खोल लेंगे। अब जो पार्ट बनाया था उसको ओपन करेंगे यहाँ पर। अब ये ओपन हो गया है। अब हम इसी के ऊपर एक नया पार्ट बना सकते हैं। आप न्यू पार्ट पर जाइए, इस फेस को सिलेक्ट कीजिए। अब आप यहाँ पर एक और पार्ट इसके ऊपर बना सकते हैं, वो सेव हो जाएगा जो नाम से आप करेंगे। तो अब यहाँ पर हम एक रेक्टेंगल बना लेंगे, सेंटर रेक्टेंगल, ताकि हमें रेफरेंस की कोई दिक्कत ना हो। बाद में हम रेफरेंस हटा सकते हैं, मैं आपको बताऊंगा कि इसका रेफरेंस कैसे हटाते हैं। तो अब आपको कुछ भी नहीं है, डायमेंशन तो सब वही है। अब आपको यहाँ पर इसको ओपन कर लेना है ऊपर वाले से, और यहाँ पर आप इसको बढ़िया से एक्सट्रूड कर सकते हैं डायरेक्ट, और आपको कोई दिक प्रॉब्लम नहीं होगी। अब इसको 10 कर लीजिए, अभी 10 कर लेते हैं, फिर आगे देखते हैं। 10 कर लिया मैंने। अब एक बार इसकी भी यूनिट चेंज कर लेंगे। आप इसमें डायरेक्ट सेव कर सकते हैं M M N S millimetre gram per second में, तो ग्राम सेकेंड में। तो अब हम सेव कर लेंगे इस पार्ट को, ओके करेंगे और इसको असेंबली में वापस चले जाएंगे, यस कर देंगे यहाँ पर। अब हम असेंबली खोल चुके हैं। अब तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है कि वो पार्ट इसी के अंदर आ गया है। तो ये बहुत ही अच्छा है क्योंकि हमें इसका इम्प्रेशन चाहिए यहाँ पर। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये रेफरेंस कहाँ से आ रहा है। तो ये क्या है कि इसी उससे बना है, तो इन कॉन्टेक्स्ट मेट लगा होगा। तो अब हम इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ से इसका मेट जो है उसको डिलीट कर देंगे। तो अब आप यहाँ पर जाएंगे और यहाँ ऊपर मेट को डिलीट कर देंगे। इन कॉन्टेक्स्ट जो मेट होता है उसको डिलीट कर देंगे यहाँ से। अब आप पार्ट को मूव कर सकते हैं, कंट्रोल क्यू से रीबिल्ड कर सकते हैं आप, और आप शॉर्टकट भी बना सकते हैं। इसके लिए एक अलग से वीडियो आ जाएगा, अगर आप कमेंट में लिखेंगे तो, कि आप शॉर्टकट कैसे बना सकते हैं, शॉर्टकट्स कैसे यूज़ कर सकते हैं, हम वो भी बता देंगे आपको। तो यहाँ पर अब हम, आप यहाँ पर विड्थ मैट लगाएं कोइंसिडेंट की जगह, क्योंकि आपकी बॉडी अभी तो इक्वल है, पर अगर कभी इक्वल स्पेसिंग नहीं होती है तो वो इक्वल बैठते हैं, इसलिए आप विड्थ मैट का यूज़ करेंगे तो बहुत ही बढ़िया रहेगा। सारे फेसेस को सिलेक्ट कर लीजिए यहाँ पर एक एक को, और यहाँ पर आपको शॉर्टकट में ही विड्थ मैट दिख जाएगा। ओके करेंगे, ये लग गया आपका विड्थ मैट। अब क्या है कि विड्थ मैट लगाने के बाद अब हम यहाँ पर केविटी का यूज़ करेंगे। तो राइट क्लिक कीजिए, एडिट डेफिनेशन पे जाइए पार्ट्स की, तो आप कर सकते हैं। अभी हम इसको पंद्रह कर देते हैं क्योंकि दस थोड़ा छोटा हो जाएगा, क्योंकि उसके इम्प्रेशंस भी नहीं आ पाएंगे सही से। तो अब हमने यहाँ पर पंद्रह कर दिया। अब जो हमने इन कॉन्टेक्स्ट मेट लगाया था उसको अब हम हटा देंगे यहाँ से, ताकि सरफेस टू सरफेस कांटेक्ट ना रहे, उस, उस सरफेस से कर देंगे अब हम, जैसा कि आप देख रहे होंगे। तो बस बढ़िया से यहाँ पर आप मेट लगा दीजिए इस फेस से इस फेस को। अब ये हमारा असेंबली तैयार है। तो अब हम इम्प्रेशन बनाएंगे, तो उसके लिए आपको राइट क्लिक करना है पार्ट पे, जैसा कि हमने कर रखा है, और ये डायमेंशन चेंज कर लेंगे आप। अच्छा, कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया है तो आप एक काम कर सकते हैं, अंदर से जाके भी उसको एडिट कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर मोल्ड पर जाएंगे, केविटी पर जाएंगे। अब वो क्या है, सिलेक्टेड है इसलिए वो यूज़ नहीं हो रहा है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको अनसिलेक्ट कर लें एक बार, फिर ये ईज़िली हो जाएगा। हम्म, अब इसके अभी भी नहीं हो रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं, इसको कट करेंगे हम और वापस से ले लेंगे। तो ये जो ये पार्ट है ना, इसको लेना है आपको, जिसमें हमको इम्प्रेशन चाहिए उस पार्ट का, उसको ओके कर देंगे। तो ये देखिए, अब वो आपको पूछेगा ऑल बॉडीज़ करना है या आपको सिलेक्टेड बॉडीज़ को करना है तो आप ऑल बॉडीज़ पे कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। मेट बिगड़ गए हम उसको सही कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर हम जाएंगे एडिट पर, तो ये देखिए आपको इम्प्रेशन मिल चुके होंगे, पर ये इम्प्रेशन सिर्फ इम्प्रेशन ही आया है, बाकी चीज़ें नहीं है। तो उसके लिए भी हमारे पास आ, वो है। तो अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और ये मेट हटा देंगे एक कोई सा भी, या तो हम इसको बड़ा भी कर सकते हैं, इसको 10 की जगह 15 कर सकते हैं। तो देखिए अब हम इस पर राइट क्लिक करते हैं, डायरेक्ट भी आप एडिट कर सकते हैं और पार्ट को ओपन करके भी आप एडिट कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। रीबिल्ड कर लेंगे तो आपको सही हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हम इसको 15 कर लेते हैं, पर यहाँ पर प्रॉब्लम ये हो गई कि हमारा पार्ट 15 हो गया। अब हमको पार्ट को नहीं, पार्ट को तो 10 ही रखना है। हमारा जो वो प्लेट है जिस पे हम इम्प्रेशन चाह रहे हैं उसको 15 करेंगे हम, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। अभी हम सप्रेस कर देंगे कुछ देर के लिए और इसको कर देंगे हम 15। 15 करने के बाद आप रीबिल्ड करेंगे, है ना। रीबिल्ड करने के बाद आप इस पे आ जाएंगे वापस सेव करके। अभी आपने सप्रेस कर दिया है तो आपकी जो केविटी है वो सप्रेस हो गई है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब आप आपके पार्ट को 10 कर लीजिए। अब यहाँ पर हमारा पार्ट 10 हो चुका है। 10 हो जाएगा तो बढ़िया, रीबिल्ड कर लीजिए, ओके का कैंसिल करके सेव कर लीजिए। अब देखिए अब यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। तो अब आपका वो क्यों नहीं दिख रहा है, क्योंकि अभी आपने जो केविटी है उसको सप्रेस कर रखा है। तो अब वो पार्ट को खोलिए, अनसप्रेस कर लीजिए और ये देखिए आपका इम्प्रेशन आ चुका है। अब मोल्ड के लिए आप थोड़ा सा ड्राफ्ट भी दे सकते हैं जिससे बहुत ही ईजिली वो रिमूव हो जाएगा। अब देखिए ये दिख रहा है आपको। तो ये इम्प्रेशन बनाने के लिए बहुत ही अच्छी कमांड है केविटी, तो आप यूज़ कर सकते हैं। और शॉर्टकट्स के लिए आप कमेंट करेंगे जो जो प्रॉब्लम आ रही है आपको solidworks से रिलेटेड एडवांस भी, तो हम आपकी क्वेरी को सॉल्व करते रहेंगे। वीडियोस अब आते रहेंगे रेगुलरली, कोशिश करेंगे हम कि आते रहें। और कलर आप ऐसे कर सकते हैं, अपीयरेंस ऐसे ला सकते हैं, उसके लिए भी हम एक अलग से वीडियो बना देंगे आपके लिए। तो चलिए दोस्तों, thank you for watching. मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, किसी नए ट्यूटोरियल के साथ। आप कमेंट कर सकते हैं और ऐसे आप केविटी कमांड का यूज़ कर सकते हैं। चलिए, thank you for watching this video.